नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ बहुत ही बढ़िया सी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ और वो है लेयर्ड वाली पालक पनीर की सब्ज़ी। आप पालक पनीर काफ़ी तरह से बनाते होंगे, पर आज मैं आपको जो तरीका बताने जा रही हूँ ना, आपने वो कभी ट्राई नहीं किया होगा और ये इतना मज़ेदार तरीका है ना, बनाते वक्त भी आपको मज़ा आ जाएगा और खाते वक्त तो आप उंगलियां ही चाट लेंगे, इतना ही मज़ेदार बनती है ना ये सब्ज़ी। बहुत ही अलग तरीके से बताऊंगी, काफ़ी झटपट से भी बन जाएगी। तो चलिए बिल्कुल भी देर नहीं करते हैं, लेयर्ड पालक पनीर बनाना हम स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए आपको एक कढ़ाई ले लेनी है, इसके अंदर आपको डालना है दो ग्लास पानी। उसके बाद मैंने यहाँ पर ले ली है पालक, ये मैंने 500 ग्राम ली थी, इसे मैंने अच्छे से वॉश करके काट लिया है और इसका कलर बरकरार रखने के लिए मैंने चुटकी भर इसके अंदर डाल दिए चीनी। ये ज़रूर डालिएगा, इससे क्या होगा, आखिर तक इसका रंग हरा ही रहेगा। अब इसे तीन से चार मिनट तक अच्छे से बीच-बीच में चलाते हुए पका लें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बढ़िया सा उबाल आ गया है, चार मिनट हो गए हैं और हमारी पालक जो है अच्छे से बॉईल हो गई है। तो देख सकते हैं इसका जो कलर है एकदम बरकरार है। तो ये ट्रिक है, टिप है आपके लिए कि आप चीनी थोड़ी सी बिल्कुल डालें। बस अब ये पालक को इस तरह से हमें मिक्सर जार के अंदर डाल देना है। तो ये जो लेयर्ड पालक पनीर की सब्ज़ी है ना, आप इसे स्टार्टर के तौर से भी खा सकते हैं, इतनी मज़ेदार लगती है ना। अब ये जब ठंडा हो जाएगा, बाहर रख कर ही ठंडा कर लेना और इसे ढककर फिर पीस लेना है। दूसरी साइड मैंने एक और कढ़ाई रख दी है, इसके अंदर हम डालेंगे दो कटे हुए प्याज, दो कटे हुए टमाटर, आधा गिलास पानी, पाँच से छः काजू, आधी दालचीनी का टुकड़ा तोड़ के डाल दिया है, पाँच से छः लौंग डाल दी है और तीन से चार मैंने साबुत काली मिर्ची डाली है, आठ से दस लहसुन की कलियाँ और आधे इंच अदरक के टुकड़े को मैंने बीच से तोड़कर इसके अंदर डाल दिया है। अब अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है, ढककर इसे हमें तीन से चार मिनट तक पकाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन से चार मिनट के बाद जो हमारा पानी था वो भी सूख गया है और ये अच्छे से पक गए हैं। तो अब इसको हम मिक्सर जार के अंदर निकाल लेंगे और बाहर रखकर अच्छे से ठंडा कर लेंगे। उसके बाद ढककर इसे पीस लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे ढककर अच्छे से पीस लिया और ये तैयार हो गया है। अब यहाँ पर मैंने ले लिया है पनीर 200 ग्राम जितना, एकदम फ्रेश पनीर लिया है और इसके हम छोटे-छोटे टुकड़े करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे छोटे-छोटे टुकड़े मैंने कर लिए हैं। अब इसके अंदर डालेंगे आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, स्वाद अनुसार नमक और आधी चम्मच गरम मसाला। इन सभी मसालों को हम पनीर के अंदर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया, सारे मसाले पनीर के टुकड़े पर लग गए, साइड में रख देंगे। अब कढ़ाई में हम डाल देंगे दो चम्मच जितना तेल, जैसे गर्म हो जाएगा एक चौथाई चम्मच जीरा डाल दिया है, आधी चम्मच अदरक लहसुन की मैंने पेस्ट डाल दी है।
एक से आधी मिनट तक इसे अच्छे से भून ले। उसके बाद जो हमने पालक पीस के रखी थी वो हमें इसके अंदर डाल देनी है। आप देख सकते हैं कितना प्यारा रंग है पालक का। तो अब पालक की प्यूरी को हमें अच्छे से पकाना है। इसके अंदर थोड़ा सा नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, चुटकी भर मैंने इसके अंदर हल्दी पाउडर डाल दिया है, थोड़ा सा मैंने इसके अंदर धनिया पाउडर डाल दिया है। अच्छे से सबको मिलाते हुए दो से तीन मिनट तक पकाएँ और आपकी जो ये पालक की ग्रेवी है वो बनकर तैयार है। तो इसे हम इस तरह से बाउल में निकाल लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक लेयर के लिए जो हमारी एक ग्रेवी है वो बनकर तैयार है। अब वही कढ़ाई को मैंने फिर से गैस पर रख दिया। इसके अंदर हम डालेंगे सिर्फ एक चम्मच तेल। जैसे गर्म हो जाएगा इसके अंदर हम एक चौथाई चम्मच जीरा डाल देंगे, हल्का सा इसे हम भून लेंगे। अब जो हमने वो टमाटर, लहसुन ये सारे खड़े मसा मसाले डालकर जो पेस्ट तैयार की थी वो हमें इसके अंदर डाल देनी है और लगातार इसे चलाते हुए हमें दो से तीन मिनट तक इसे भी हमें पकाना है। बीच में मैं इसके अंदर मसाले डाल दे रही हूँ, स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, चुटकी भर हल्दी पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर। अच्छे से चलाते हुए तीन से चार मिनट तक इस वाली ग्रेवी को भी हम अच्छे से पकाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से मैं चलाती जा रही हूँ और इसे पकाती जा रही हूँ। और यहाँ पर देख सकते हैं तीन से चार मिनट के बाद हमारी जो ये वाली ग्रेवी है वो भी बनकर तैयार है। तो इसे भी हम साइड में कर लेंगे और अब हम लेयरिंग करना स्टार्ट करते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पर एक बाउल ले लिया है, इस पे हम लगा लेंगे अच्छे से घी। तो बस पूरे बाउल पर अच्छे से घी लगा ले। तो ये घी लगाने के बाद इसके अंदर हम ये जो पालक की प्यूरी बनाई थी, जो पालक की ग्रेवी बनाई थी, वो हमें डाल देनी है सारी की सारी एक ही साथ। ये डालने के बाद जो हमने पनीर में मसाले मिक्स करके रखे थे, थोड़ा सा पनीर इसके ऊपर हमें इस तरह से रख देना है, पूरा अच्छे से इसे कवर कर लेना है। उसके बाद जो हमारी बनाई हुई टोमेटो वाली ग्रेवी थी वो हमें इस तरह से इसके ऊपर डालनी है, अच्छे से पूरा इसे कवर कर लेना है। अब इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ यही पनीर के फिर से टुकड़े। तो पूरा अच्छे से पनीर मैंने छोटे-छोटे इसलिए काटे क्योंकि ये वाली जो रेसिपी है इसमें छोटे टुकड़े ही अच्छे लगते हैं। आप चाहें तो डाल सकते हैं बड़े टुकड़े। तो आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया लग रही है तीनों लेयर। अब इसके ऊपर आएगा हमारा मेन इंग्रेडिएंट चीज़। तो यहाँ पर मैंने अमूल के दो क्यूब लिए हैं, आप चाहे तो मोज़रेला चीज़ भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर अमूल का चीज़ क्यूब यूज़ किया है। बस इसे हमें ग्रेट कर कर पूरे ही हम दोनों क्यूब इसके अंदर डाल देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसी तरह से दूसरा भी ले लिया, इसे भी हम अच्छे से कद्दूकस कर लेंगे इसके ऊपर। और देख सकते हैं इस तरह से हमारे जो दोनों चीज़ के क्यूब थे मैंने ग्रेट करके रख दिए हैं। इसके ऊपर थोड़ा सा गरम मसाला उसके ऊपर डाल देंगे, थोड़े से चिली फ्लेक्स डाल देंगे। और यहाँ पर मैंने माइक्रोवेव को पहले से ही 180 डिग्री सेल्सियस पर प्रीहीट करने रख दिया था और यहाँ पर ये प्रीहीट हो गया है। तो हम माइक्रोवेव का जो ये डोर है उसे ओपन कर लेंगे और हमारा जो ये बाउल है इसे रख कर इसे फिर से बंद करके 10 मिनट तक इसे हम इसी तरह से पकने देंगे। तो यहाँ पर आप माइक्रोवेव में भी कर सकते हैं, ओवन में भी। अब अगर आपके पास ये दोनों ही नहीं है तो आप क्या करें, ये जो मैंने कांच का बाउल लिया है उसकी जगह पर आप स्टील का ले कोई भी बर्तन बाउल, उसके अंदर ये सारी जो प्रोसेस है वो करें। उसके बाद आपको एक कढ़ाई लेनी है, उसके अंदर नमक आपको बिछा लेना है, यानी कि थोड़ा सा डाल देना है। फिर एक स्टैंड रख दें या कोई रिंग रख दे, उसके ऊपर वो स्टील का बाउल रख दे और ढककर चीज़ मेल्ट होने तक पकाएं। तो आप इस तरह से भी कर सकते हैं। हमारे 10 मिनट के बाद देखिए हमारी जो ये लेयर्ड पालक पनीर वाली सब्ज़ी थी वो बनकर तैयार है। आप इसे ऐसे ही खाएं, पराठे के साथ खा सकते हैं, चपाती के साथ, तंदूरी रोटी के साथ, बहुत ही टेस्टी लगती है। और मुझे कमेंट सेक्शन बताएं आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.